तो दोस्तों nokia अपनी स्मार्टफोन की वापसी इंडिया मार्केट में करने के लिए Nokia X200 को लॉन्च करने वाला है। दोस्तों ये स्मार्टफोन nokia की तरफ से सबसे सस्ता स्मार्टफोन होगा, जिसमें आपको दोस्तों कम कीमत में एक ऑलराउंडर एंड ग्रेट स्मार्टफोन देखने को मिलेगा। तो दोस्तों अगर आप भी nokia के अपकमिंग स्मार्टफोन का वेट कर रहे हैं तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Nokia X200 के बारे में, वो भी डिटेल में। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट कर लेते हैं स्मार्टफोन के डिज़ाइन से। तो इस फोन का जो डिज़ाइन है वो एकदम अमेजिंग देखने को मिलता है। बैक साइड पर दोस्तों यहाँ पर ग्लास बैक का इस्तेमाल किया गया है और यहाँ पर आपको गोरिल्ला ग्लास 5 की प्रोडक्शन दी गई है फ्रंट और बैक पर। बैक साइड पर आपको ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है और वहीं एलईडी फ्लैश का सपोर्ट है और नीचे की तरफ आपको nokia का ब्रांडिंग दिया गया है। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की डिस्प्ले की। तो उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके और सेलेक्ट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर आपको 6.7 इंच का फुल एच डिस्प्ले दिया गया है। फुल एच डी होने की वजह से दोस्तों डिस्प्ले की कलर क्वालिटी काफ़ी अच्छी हो जाती है, जिससे अगर आप एंटरटेनमेंट के शौकीन हैं तो ये डिस्प्ले काफ़ी आपको अच्छा लगेगा। फ़ोन की डिस्प्ले को और स्मूथ करने के लिए फ़ोन में आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश का सपोर्ट दिया गया है, जिससे आपको दोस्तों यूज़र एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होगा अगर आप गेमिंग भी करते हो। यहाँ पर आपको दोस्तों फ़ोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट भी देखने को मिल जाता है। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के कैमरास की। तो यहाँ पर आपको 50 मेगापिक्सल का ट्रिपल रियर कैमरा मिलता है और यहाँ पर आपको बता दूँ यहाँ पर सोनी का सेंसर का इस्तेमाल किया गया है, तो आपको फोटो और वीडियो काफ़ी अच्छे देखने को मिलेंगे और इस फोन से आप 4K recording भी कर सकते हो। 2 मेगापिक्सल का माइक्रो है और 2 मेगापिक्सल का पोर्ट्रेट मिल जाता है। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरे की। तो यहाँ पर आपको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा मिलता है, इससे आप face beauty and portrait shot भी ले सकते हैं। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन के ओएस एंड परफॉर्मेंस की। तो यहाँ पर आपको मीडियाटेक की तरफ से Heilo G88 देखने को मिलता है, जो कि दोस्तों गेमिंग प्रोसेसर है, एकदम लेटेस्ट है। तो यहाँ पर आप किसी भी हाई ग्राफिक्स वाले गेम को बिना लेग और स्लो डाउन के खेल सकते हो। फोन में आपको तीन रैम वेरिएंट दिए गए हैं, four G B RAM, sixty four G B, six G B RAM, one twenty eight G B और eight G B RAM, one twenty eight G B. यहाँ पर आपको फ़ोन के अंदर डेडिकेटेड स्लॉट का सपोर्ट दिया गया है, इन ट्रिपल कार्ड स्लॉट मिलता है, यानी आपको दो सिम एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हो और इन फ्यूचर आप इसे एक्सटेंड कर सकते हो फोर जी बी रैम तक। तो दोस्तों मैंने आपको प्रोसेसर, डिस्प्ले, डिज़ाइन, कैमरे के बारे में बता दिया है। और अब बात कर लेते हैं बैटरी एंड फास्ट चार्जिंग की। तो फ़ोन में आपको 6000 mAh की बड़ी बैटरी मिलती है और उसी के साथ 33 वोट का फास्ट चार्जिंग भी मिल जाता है। और अब बात कर लेते हैं स्मार्टफोन की प्राइसिंग के बारे में। तो four G B RAM, sixty four G B का जो प्राइस लगभग चौदह हज़ार है, six G B RAM, one twenty eight G B का जो प्राइस लगभग सोलह हज़ार, eight G B RAM, one twenty eight G B का जो प्राइस है वो अट्ठारह हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलेगा। बात करते हैं launch date की। तो दोस्तों ये अनऑफिशियल है, इसके बारे में कोई कंफर्मेशन नहीं आया है। जब भी इसके रिगार्डिंग कोई इन्फॉर्मेशन आएगी तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। तो दोस्तों इतना कुछ आया था न्यूज़ इसके बारे में। दोस्तों आप कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा, क्या आप इस फोन को परचेस करेंगे या नहीं करेंगे, कमेंट में राय बताइएगा। वीडियो अच्छे लगने पर लाइक कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप फेसबुक पर शेयर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम दोस्तों।